आईफोन लवर्स के लिए गुड नियूज आ चुकी है आप पर कमपनी जल्द ही आईफोन 16 लाँच करने वाली है और इस बार के आईफोन में ऐसे जबरदस फीचर्स आड़ होने वाले हैं जो इसे और बहतर बनाएंगे कहा जा रहा है कि आप परल सितंबर में आईफोन की नई सीरीज लाँच करेगा रिपोर्ट की मारे तो कमपनी 10 सितंबर को अपना लाँच इविंट रच सकती है अब ऐसे में न्यू आईफोन की फोटोज और उससे जुड़ी कुछ धासू फीचर्स लीक हो गए है जिससे देखकर नए आईफोन सीरीज के लिए लोगों की एकसाइटमेंट तो और बढ़ गई है इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि इस बार के आईफोन में क्या नया देखने को मिल सकता है तो पहले बता देगी कंपनी आईफोन 16, आईफोन 16 प्लस, आईफोन 16 प्रो और आईफोन 16 प्रो मैक्स लाँच कर सकती है एपल आईफोन 16 के डिजाइन में कैमरा मॉड्यूल कुले कर कुछ नए बदलाव कर सकती है Reports के माने तो Company camera module vertical करने वाली है कहा जा रहा है कि ये phone में vertical shape वाला rear camera setup दिया जा सकता है और ये बदलाव iPhone 16 और 16 Plus में देखने को मिल सकता है मतादे इस तरह का camera setup हमें iPhone X और iPhone 12 में देखने को मिला था Company ये बदलाव special video feature आड़ करने के लिए कर रही है ये भी बताये गया है कि iPhone 16 Pro Max में तीन camera होंगे जसमें से एक 108 megapixels का rear camera होगा इसके लावा एक wide angle और एक telephoto lens होगा जिससे दूर की चीज़े साफ दिखेंगी और night photography भी अच्छी होगी इसके लावा company standard variant में mute button को action button से replace कर सकती है साथ ही iPhone में एक नया capture button भी add हो सकता है जिसके मदद से camera को control किया जा सकेगा ये button video recording, zoom in, zoom out और focus करने पर काम करेगा इसके लावा हमें new iPhone में A18 chipset देखने को मिल सकता है जो इसे और भी advanced बनाएगा वैसे कंबरी अपने नए operating system iOS 18 के announcement पहले ही कर चुकी है इससे advanced user interface, useful shortcuts, graphics, better data security और privacy मिलेगी सूत्रों के निसार iPhone 16 Pro desert yellow यानि desert titanium और cement gray यानि titanium gray color में launch हो सकता है साथ ही iPhone 16 Pro Max का design बहुत ही attractive होने वाला है इसमें 6.9 इंच का बड़ा screen होगा जो बहुत ही साफ और चमकदार दिखेगा इस screen से videos देखने का और games खेलने का मज़ाद दो गुना हो जाएगा वैसे एकसर iPhone की battery को लिकर काफी सवाल उठते रहे है लेकिन company ने इस बार इस problem को भी पूरी तरह से solve करने का फैसला कर लिया है बदाया जो रहा है कि iPhone 16 series की battery बहुत strong होने वाली है और ये लंबे समय तक चलेगी इसमें 4500 mAh की battery होगी जो fast charging और wireless charging को support करेगी तो इससे आपको इसे बार बार charge करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी साथ ही तेज 5G internet, पानी और धूल से protection और face ID जैसे कई और से विधाय इस बार के नई iPhone series में देखने को मिल सकती है और जो सबसे बड़ा feature होगा वो है AI AI का खास use देखने को मिलेगा जोसे users को iPhone को operate करने में आसानी होगी और कुछ धमाकेदार features भी दिखेंगे तो ऐसे में iPhone 16 की launching technology की दुनिया में एक बड़ा event होने जा रहा है जिससे लेकर सभी को काफी जादा इंतिजार है आप अलेक बार फिर अपने users को बहतर और new technology का experience कराने के लिए पूरी तरस से ready है हाला कि फोन के features को लेकर company की तरफ से कोई official statement तो नहीं आया है लेकिन फोन की कई leak details सामने आ चुकी है जसके बारे में अभी हमने आपको जानकारी दी तो आप हमें comments में जरूर बताए कि नए iPhone के लिए आप कितने excited है और ऐसे ही और वीडियो के लिए follow करते रहिए आर भारत